Hello everyone, Dolly Kitchen में आपका स्वागत है, आज मैं बनाने जा रहे हूं अलू प्रांथा, स्ट्रीट स्टाइल, जैसे स्ट्रीट फूट बनाते हैं, उसके अंदर अलू का प्रांथा होता है, बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे, वैसे तो आपने बहुत बार बनाया भी होगा, खाया भी हो है, ग्रेट करने से गुटली नहीं रह जाती कोई भी, अब इसके अंदर हम डालेंगे मसाले, क्योंकि स्ट्रीट स्ट्राइल है, इस देश के अंदर मसाले जादा ही जाएंगे, इसके अंदर हम एक चम्मच नमक, आदा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आदा चम्मच पाउडर यूज़ कर सकते हैं, एक चम्मच जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा का पाउडर है ये, आदा चम्मच धनिया पाउडर, आदा चम्मच कश्मिरी लालमेच पाउडर, थोड़ा सा कलर अच्छा आ जाता इससे, और ये मैंने लिया है, तीन चम्मच पनीर, आप चाहें तो डालें, चाहें तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप मेरे हिसाब से बना रहे हैं, तो जरूर डालें, इसके बाद ये लिया है मैंने हरा धनिया पता, सारे चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे, बहुत अच्छी स्टरफिंग ये बनके तियार होती है, यहाँ आ अच्छी स्टरफिंग बनके तियार हुई है, मैंने यहाँ नमक चेक किया है, बिल्कुल ठीक नमक है, जितना मैंने मिजरमेंट बताया है, बिल्कुल उतना ही रखे, इसके बाद मैं ला रहे हूँ ये आटा, आटे को मैंने पहले ही गूंद के रख दिया है, जैसे हम नॉ बहु का अटा है, और बिल्कुल सिंपल रोटी की तरह इसे गुंता है, उपर से मैंने थोड़ सा ओयल लगाया है, क्योंकि इसके उपर पपड़ी नम बने इसली, तो बहुत अच्छा अटा ये सेट हुआ है, आप देख सकते हैं, तो अब बनाते हैं प्रांथा, तो हाथ से, साइड से थोड़ा सा ये पतला होता जाएगा, और सेंटर में थोड़ा सा मोटा रह जाएगा, फिर इसे हम हाथ से इस तरह से दबा लेंगे, तो अब इसके अंदर हम लगाएंगे थोड़ा सा घी, मैं इसे देसी घी के अंदर बना रही हूँ, आप चाहें तो फील करेंगे तो आप देखें जम इस प्रांठे को बनाएंगे तो इसमें एक चीज खास होगी कि इसमें आट्टे का टेस्ट कम और स्टफिंग का जाधा आएगा इसकी लिए ऐसी हो जाएगी मतलब स्टफिंग हमने जाधा बरनी है तो आप देख रहें मैंने काफी सारी प्राइल नारे हैं सबसे बिगेस्ट प्रांठा अब इसको धीरे धीरे हमने इस तरह से साइड से लिपते हुए फोल्ड करना है हलके इसको अंदर कर लेते हैं इस तरह से हमने इसे लपेट लिया है हलके हाथों से इसे हम दबाते हुए थोड़ा सा हाथ से ही बेल लेंगे आप देख रहे हैं मैंने इसे हाथ से ही बढ़ा कर लिया है इस तरह से राउंड राउंड इसे क्या है यह बिल्कुल भी फटेगा नहीं आपको इसे बेलने की जूट नहीं पड़ेगी तो इतना बढ़ा करने के बाद अब हम हलका सा बेलन चलाएंगे बिल्कुल हलका सा हमें जादा बेलने की जूर्टनी पड़ेगी, तो अभी इसका साइज आप देख रहे हैं, कम है, अभी इसे हम और फैलाएंगे, अगर आप से हाथ से नहीं होता तो आप बेलन से कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल धीरे धीरे बेलना है, मुझे तो बेलन की जूर्ट नहीं पड़ी, आप देख रहे हैं, मैंने बिल्कुल इसे हाथ से ही कर दिया है, मैं आपको दोनों तरफ दिखाना चाहूंगी, तो आप देख रहे हैं, दोनों तरफ बिल्कुल भी ये प्रांठा फटा नहीं है, क्योंकि इसके अंदर मसाला बहुत जादा था, तो अगर आप बहुत जाता है, तो ये को दिखा गर्म होने देगे, तब हमारा गरम हो गया है, फोड़ा-स गी लगा लेते हैं, फ्रश को दोनों दोनों पर correct फरिख से आप देख रहे हैं, अब इसके ओपर डालीं है अब आल्लो पर ट अब इसे हम बनाएंगे, मैं जैसे हम पर अपनाते हैं इसे हम पलड देता है हलका सा घी यह यह घील गहाने देता हो आप अपने मन पबाशन संच कम ज्यादा रख सकते हैं एक बार समय हम ऐसे दुबाजा पलडेते हैं तो आपसे देखा इतना अच्छा यह प्रांथा बनके प्यार हुआ है तो यह हमारा बन गया सबसे बिगेस्ट प्रांथा अलू प्रांथा शायद आपने पहले कभी निखाया होगा बिल्कुल इसी तरह की स्टफिंग के साथ आप इसे बनाएं और बजार के प्रांथे का आप मजा लें उमीद है आपको यह प्रांथा बहुत अच्छा लगेगा बहुत ही पसंद आएगा मैं इसे क्लेट में निकाल लेकि उसर्फ करने के लिए तो आप में देखे हैं मेरी क्लेट में पूरा प्रांथा आया है उमीद है आपको यह प्रांथा बहुत जादा पसंद आएगा बहुत ही अच्छा लगेगा स्पेशल स्ट्रफिंग के साथ आप इसे इसी तरह से बनाएं और एंजॉय करें और अपने एक्स्पिरियंस में साथ शेयर सुरूड करें अगर आपको प्रांथा अच्छा लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें ज़ादा से ज़ादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैं